लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती।
अभी तो जंग है जारी, अभी हारा नहीं है तू। जो सहले तंज सारे, ऐसा बेचारा नहीं है तू।
अभी तो जंग है जारी, अभी हारा नहीं तू, जो सहले तंज सारे ऐसा बेचारा नहीं तू। भरोसा रख खुदा पे और अपने हौसलों पे, तुझे तो चांद बनना है कोई तारा नहीं तू। करेंगे वो जो करना है, जो चाहेंगे वो होगा, ये अब तू ठान ले तकदीर से भी बोल के रख। कसौटी वक्त की है हौसलों को तोल के रख, जोड़ना है तुझे ऊंचा परों को खोल के रख। कसौटी वक्त की है हौसलों।
गुड इवनिंग, मैं आलोक आप सभी को BIHTA COMPETATIVE CLASSES के यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। और आज हम लोग ज्योग्राफी का सीरीज 2 देखेंगे जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी पीछे वाला वीडियो अवश्य देखे होंगे और आप सभी को अच्छा लगा होगा। अगर हम लोग ऐसे ज्योग्राफी को करते हैं तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी का ज्योग्राफी काफ़ी बेहतर होगा और आपका परीक्षा में ज्योग्राफी से रिलेटेड एक भी प्रश्न नहीं छूटेंगे। तो आप सभी देखते रहें, ये वीडियो आपके जोश को हाई करेगा और आपको सफल बनाएगा। तो आप सभी इसे देखें, फॉलो करें और अगर नए हैं तो प्लीज़ क्लास को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अगर जो है पीछे के वीडियो नहीं देखें तो उसे सीरीज से देखें, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। आइए हम लोग देखते हैं आज के जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उसे। तो आज ये ज्योग्राफी से 10 प्रश्न जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो एक नंबर क्वेश्चन है कि तारों के समूह को कसते हैं, यानी कि तारों के समूह को क्या कहते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो है वो सौरमंडल से रिलेटेड कि तारों यानी कि स्टार जो होते हैं उसके समूह को क्या कहते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर, इनमें से सभी। ध्यान रखेंगे तारों के समूह को गैलेक्सी कहते हैं। ये क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में पूछा गया है कि तारे के समूह को क्या कहते हैं, गैलेक्सी कहते हैं। और गैलेक्सी को ही हिंदी में आकाश गंगा कहते हैं, ध्यान रखेंगे। आकाश गंगा या मंदाकिनी गैलेक्सी को ही कहा जाता है, ध्यान रखना है। तो तारों के समूह को आकाश गंगा, गैलेक्सी या मंदाकिनी कहते हैं, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर। तो परिभाषा भी आपको ध्यान रखना चाहिए कि तारे के समूह को क्या कहेंगे, तो गैलेक्सी, आकाश गंगा या मंदाकिनी कुछ भी कह सकते हैं। तो इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है एक गैलेक्सी में लगभग कितने तारे होते हैं? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि एक गैलेक्सी में लगभग कितने तारे होते हैं। जैसे हम लोग देखें कि जो है वो तारों के समूह को गैलेक्सी कहते हैं और एक गैलेक्सी में लगभग कितने तारे होते हैं, तो ध्यान रखेंगे एक गैलेक्सी में आपका 100 अरब तारे होते हैं। एक गैलेक्सी में 100 अरब तारे होते हैं और तारे को समूह को गैलेक्सी कहते हैं। तो हमारे ब्रह्मांड में 100 अरब गैलेक्सी हैं। समझिए कि एक गैलेक्सी में 100 अरब तारे होते हैं और हमारे ब्रह्मांड में 100 अरब गैलेक्सी हैं, तो फिर तारों की संख्या अनगिनत है, क्योंकि जो है वो एक गैलेक्सी में जब 100 अरब तारे हैं और हमारे सौरमंडल में, हमारे ब्रह्मांड में 100 अरब जो है वो तारे हैं, तो कह सकते हैं कि 100 अरब जो है वो जब गैलेक्सियां हैं। क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है कि एक गैलेक्सी में लगभग कितने तारे हैं, तो 100 जो है 100 अरब हैं और हमारे ब्रह्मांड में 100 अरब गैलेक्सी हैं, तो तारों की संख्या जो है अनगिनत है। तो इस तरह से ध्यान रखेंगे इस प्रश्न को। अगला प्रश्न है, कौन से तारा के जीवन काल सबसे अधिक होता है? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि कौन से तारे का जीवन काल सबसे अधिक होता है। तो देखें कि जो है वो तारे को समूह को गैलेक्सी कहते हैं, तो कौन से तारा का सबसे अधिक काल होता है? जैसे तारा जो होता है, स्टार जो होते हैं, कुछ बड़ा होते हैं, कुछ छोटे होते हैं, कुछ मध्यम होते हैं। तो इनमें कौन से तारे का जीवन काल सबसे अधिक होगा? इसका आकार के आधार पर जो है वो जीवन काल डिपेंड करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर। ध्यान रखेंगे सबसे छोटा तारा जो होगा उसका जीवन काल यानी कि उसका लाइफ सबसे अधिक होगा, और जो तारा सबसे बड़ा होगा उसका जीवन काल यानी कि उसका लाइफ सबसे कम होती है। तो जो जितना छोटा होगा उसका लाइफ उतना ही अधिक होगा और जो जितना बड़ा होगा उसका लाइफ जो है वो कम होता है। तो ध्यान रखेंगे कि सबसे छोटा तारा का जीवन काल सबसे अधिक होता है और सबसे बड़ा तारा का जीवन काल सबसे कम होता है। तो ये पॉइंट को आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, किसी भी तारा के प्रारंभिक अवस्था किस रंग का होता है? तो अभी हम लोग देखें कि आकार के आधार पर तारे यानी कि जो है वो आकार के आधार पर था। अब रंग के आधार की अगर हम बात करें तो किसी भी तारा के प्रारंभिक अवस्था किस रंग का होता है, क्योंकि जो है वो कोई भी चीज होता है वो समाप्त होते हैं, एक न एक दिन जो है कोई भी चीज समाप्त होता है, तो उसी तरह तारा भी जो है वो समाप्त होगा, ध्यान रखेंगे। जैसे जो है कह सकते हैं कि सूर्य भी एक तारा है और सूर्य का भी आयु है, सूर्य में भी जो है वो क्षय होता है और सूर्य भी समाप्त होगा। सूर्य लगभग अपने आधे अवस्था को पार कर चुका है और उसके पास अभी आधा अवस्था बचा हुआ है।
तो कोई भी तारा होता है उसका अवस्था उसके रंग पे डिपेंड करता है, कौन अवस्था में कौन सा रंग होता है। तो इसी तरह से कह सकते हैं कि तारा के प्रारंभिक अवस्था किस रंग का होगा, तो ध्यान रखेंगे प्रारंभिक अवस्था जो होता है वो नीला रंग का होता है। किसी भी तारा की चार अवस्था होती है, नीला, सफेद, पीला और लाल। प्रारंभिक अवस्था जो होता है वो नीला होता है, उसके बाद सफेद होगा, तीसरा अवस्था पीला होता है और चौथा अवस्था लाल होता है। यानी कि प्रारंभिक अवस्था किसी भी तारा का नीला रंग का होगा और अंतिम अवस्था आपका लाल हो जाता है। तो किसी भी तारा का प्रारंभिक अवस्था नीला और अंतिम अवस्था आपका लाल हो जाएगा। तो ये ध्यान रखेंगे कि तारा के प्रारंभिक अवस्था नीला और अंतिम अवस्था लाल होगा और बीच में सफेद और पीला। और अगर क्वेश्चन ऐसे पूछेगा कि तारा की कुल कितनी अवस्था होती है किसी भी तारा का, तो कुल चार अवस्था होता है, ध्यान रखना है। और चारों अवस्था में जो है उसका रंग बदलते चले जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, तारों के रंगों के आधार पर सबसे अधिक उष्मा किस रंग में होगा? यानी कि अभी हम लोग देखें कि तारों के चार अवस्था था रंगों के आधार पर, तो रंगों के आधार पर सबसे अधिक उष्मा किस रंग में होगा, यानी कि सबसे अधिक हीट किस कलर में होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका 1 नंबर नीला। यानी कि जो तारा का प्रारंभिक अवस्था होगा उसमें उसका हीट सबसे अधिक होगा, उसका उष्मा सबसे अधिक होगा, और जैसे जैसे उसका अवस्था बढ़ते चला जाता है तो उसका जो है वो हीट घटते चला जाएगा। तो यानी कि नीला सबसे अधिक होगा और लाल का सबसे कम हीट होगा। तो ध्यान रखेंगे कि तारा की प्रारंभिक अवस्था जो होगा उसमें हीट सबसे अधिक होगा और जो अंतिम अवस्था होगा उसका हीट सबसे कम होगा। यानी कि नीला में सबसे अधिक और लाल में सबसे कम उष्मा होता है। तो ये पॉइंट काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो तारों के अवस्था को हम लोगों ने ये सारे प्रश्नों में देखा, ये सारे पॉइंट को आप ध्यान रखेंगे। अगला है आपके लिए एक लाइन, कई जीत बाकी है कई हार बाकी है, कई जीत बाकी है कई हार बाकी है, अभी तो जिंदगी का सार बाकी है। यहाँ से चले हैं नई मंजिल के लिए, यहाँ से चले हैं नए मंजिल के लिए, यह तो एक पन्ना था अभी तो पूरा किताब बाकी है। तो अभी जो है आप लोग चले हैं, अभी तो एक पन्ना था, अभी पूरा किताब बाकी है। तो अभी हम लोग ज्योग्राफी का सिर्फ एक पेज पर हैं, अभी पूरा ज्योग्राफी पढ़ना बाकी है। तो आप सभी जो है वो पूरे पन्ना को पढ़े पूरे की तभी जाकर वो किताब में बदलेगा। और इस तरह से जब आप पूरा किताब पढ़ेंगे तो फिर जो है वो हार कहाँ, हार जो है वो समाप्त होगी और आपकी जीत मिल जाएगी, यहाँ से आपको मंजिल प्राप्त हो जाएगी। तो ध्यान रखेंगे कि आप जो है वो एक एक पन्ना को इकट्ठा करके एक किताब बना दें और वो किताब आपका जो है वो मंजिल का इतिहास रचेगी। तो इस तरह से उम्मीद करता हूं कि आप सभी जो है वो इस वीडियो को अच्छा से फॉलो करते होंगे और आप सभी का तैयारी अच्छा चल रहा होगा। इस वीडियो के माध्यम से आप सभी का जोश काफ़ी हाई होगा, क्योंकि जो है वो आपके लिए इतना अच्छा अच्छा प्रश्न इस चैनल पे मिल रहा है, इस वीडियो में मिल रहा है।
तो आप सभी पीछे के भी वीडियो रिकॉल करते रहें, क्योंकि जो भी एग्जाम होगा, चाहे आने वाला बहुत सारा एग्जाम है, जैसे जो है वो बीपीएससी दरोगा, अन्य पीसीएस एग्जाम है, ये सारे एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण ये वीडियो है। आप कोई भी सेट उठा कर देखिए, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं रहेगा। तो आप जो है वो इस चैनल को फॉलो करें, इससे आपका काफ़ी अच्छा तैयारी होगा। और अगर नए हैं तो प्लीज़ क्लास को सब्सक्राइब करें और लाइक शेयर सभी लोग करते रहें, खूब शेयर करें। आप लोग क्लास को शेयर जो है रुकना नहीं चाहिए, आप सभी खूब शेयर करें और ये चैनल भी इतिहास रचेगा और आप सब अपने मंजिल की तरफ बढ़ जाएंगे और अपने मंजिल को हासिल करेंगे। तो आप सभी एक एक पन्ना बनाकर जो है किताब बना दे और आप अपना जीत को सुनिश्चित करें। आइए जो नेक्स्ट प्रश्न है उसको देखते हैं। जिस तारामंडल के तारे ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं वह कौन है? तो ध्यान रखेंगे कि तारामंडल के जो तारा है, स्टार हैं, जो ध्रुव की ओर, यानी कि जो है वो दो ध्रुव हैं, एक उत्तरी ध्रुव और एक दक्षिणी ध्रुव। तो जो ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं उसे कौन सा तारा कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा 1 नंबर सप्तऋषि। तो सप्तऋषि जो है ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं, ध्यान रखेंगे। ये बीपीएससी का पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो ये क्वेश्चन को आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है वर्ष, ध्यान रखेंगे तारों के मध्य दूरी ज्ञात करने की इकाई जो होता है वो प्रकाश वर्ष होता है। दूरी मापने की सबसे बड़ा इकाई जो होता है वो पार्सेक होता है, आप सब पढ़े होंगे। तो सबसे जो है वो सबसे मैक्सिमम दूरी मापने वाला इकाई पार्सेक होता है और जो है वो एक पार्सेक बराबर होता है 3.26 प्रकाश वर्ष, ध्यान रखेंगे। लेकिन तारों के मध्य दूरी को ज्ञात हम लोग प्रकाश वर्ष में करते हैं और एक प्रकाश वर्ष बराबर जो होता है वो 9.46 गुना 10 to the power 12 kilometre होता है। इसे मीटर में बदलेंगे तो 10 to the power 15 metre हो जाएंगे। तो इस तरह से जो है वो तारों के मध्य की दूरी ज्ञात करने की जो इकाई है उसे प्रकाश वर्ष कहते हैं, ध्यान रखेंगे। और प्रकाश वर्ष की अगर हम बात करें कि प्रकाश वर्ष जो है वो किसे कहेंगे, तो प्रकाश जो है एक सेकेंड में प्रकाश जो है वो मतलब कि जो है एक वर्ष में जितने वो दूरी तय करते हैं इसी को एक प्रकाश वर्ष कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। और यह काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न बन जाता है कि प्रकाश वर्ष वह दूरी है जो प्रकाश एक वर्ष में तय करती है, यानी कि एक वर्ष में जो दूरी प्रकाश जो है वो जो दूरी तय करते हैं, जो डिस्टेंस तय करते हैं, इसी को प्रकाश वर्ष करते हैं। और एक प्रकाश वर्ष का जो वैल्यू होती है वो 9.46 गुना 10 to the power 12 kilometre होती है, ध्यान रखेंगे। और यह दूरी को एक प्रकाश वर्ष कहा जाता है, यानी कि एक प्रकाश वर्ष बराबर 9.46 गुना 10 to the power 12 kilometre. काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, विभिन्न एग्जाम में यह सवाल आया है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, सर्वप्रथम खोज की कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, यानी कि किसने कहा कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, यानी कि जो है सूर्य को केंद्र में रखकर पृथ्वी उसके चारों ओर घूमती है। इस सिद्धांत को सर्वप्रथम किसने जो है वो खोज किया था या सर्वप्रथम इसे किसने बताया था? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर, कॉपरनिकस। कॉपरनिकस ने बताया था कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है। तो ये पॉइंट ध्यान रखेंगे, लगभग एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। अगला प्रश्न है, सौर मंडल का भाग नहीं है। ध्यान रखेंगे, अभी हम लोग सौर मंडल कल शुरू करेंगे। सौर मंडल में ग्रह, उपग्रह, क्षुद्रग्रह, पुच्छल तारा जो है ये सब पढ़ेंगे। कल हम लोग शुरू करेंगे सौर मंडल में आठों ग्रहों के बारे में। तो सौर मंडल के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन अभी आज एक क्वेश्चन मैंने दिया कि सौर मंडल का भाग नहीं है। तो सौर मंडल में क्षुद्र ग्रह आता है, धूमकेतु आता है, ग्रह आते हैं, लेकिन निहारिका आपका सौर मंडल का भाग नहीं है, ध्यान रखिएगा। तो डी नंबर आंसर हो जाएगा निहारिका। निहारिका सौर मंडल का भाग नहीं होता है। यह क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। बाकी के क्षुद्र ग्रह, धूमकेतु और ग्रह सौर मंडल के भाग हैं, जबकि निहारिका नहीं है। अगला प्रश्न है, हमारी आकाश गंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को समय लगता है। तो हमारी आकाश गंगा या मंदाकिनी जो मिल्की वे है वो केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को समय लगता है, यानी कि सूर्य जो है वो आकाश गंगा सूर्य का मुखिया है, और सूर्य आकाश गंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में जो समय लेता है वो समय होता है, ध्यान रखिएगा, 25 करोड़ वर्ष। 25 करोड़ वर्ष में सूर्य आकाश गंगा के केंद्र की एक चक्कर पूर्ण करता है, एक परिक्रमा पूर्ण करता है, और इसी 25 करोड़ वर्ष को एक ब्रह्मांड वर्ष कहा जाता है। एक यूनिवर्सल ईयर 25 करोड़ वर्ष को कहा जाता है, क्योंकि सूर्य इतना ही समय में आकाशगंगा के केंद्र की एक परिक्रमा पूरा करता है। तो ये ध्यान रखेंगे कि सूर्य जो है वो कितने समय में आकाशगंगा के केंद्र की परिक्रमा करता है, तो 25 करोड़ वर्ष में, और यही 25 करोड़ वर्ष एक ब्रह्मांड वर्ष कहलाता है। तो क्वेश्चन ये भी पूछता है कि एक ब्रह्मांड वर्ष इक्वल टू कितना होता है, तो 25 करोड़ वर्ष होता है। अगला प्रश्न है सौर, तो सवाल हमारा जवाब आपका, आज से मैंने आपके लिए शुरू कर दिया सौर, ये सवाल हमारा जवाब आपका, क्योंकि जो है अब हम लोग ज्योग्राफी में एंट्री किए हैं तो पॉलिटी तो खत्म किए, तो ज्योग्राफी से रिलेटेड क्वेश्चन अब जितने दिन ज्योग्राफी चलेगा तो आपको एक क्वेश्चन सवाल हमारा जवाब आपका, और उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग इसका आंसर करें। जितने लोग वीडियो को फॉलो कर रहे हैं सभी लोग करें, इससे हमको पता चलता है कि आप सभी कितना जो है एक्टिव हैं इस चैनल पे, या इस वीडियो को देखकर आपको कितना अच्छा लग रहा है, ये सब कमेंट करते रहें और इसका आंसर जरूर करें। जितने लोग वीडियो फॉलो करते हैं सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में डालें। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी जो है वो मेरी उम्मीद पे खरे उतरेंगे। तो क्वेश्चन है कि सौर मंडल में कितने ग्रह हैं, तो इसका आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में डालें।
कि जो है मुझे अच्छा लगे। तो आप मेरे लिए तो इतना ज़रूर कर सकते हैं, तो करें। आज यहीं तक, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन आप सभी से जितना हो सके क्लास को शेयर करते रहें, क्लास को शेयर करें, शेयर रुकना नहीं चाहिए। और मैं आपके लिए अच्छा से अच्छा कंटेंट लाकर यहाँ रखते रहूँगा और हम लोग का जो है स्पीड इसी तरह से चलते रहेगा। तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।